आज हम आपको एक नई कहानी सुनाने जा रहे हैं जिसका शीर्षक है हाथी और उसके दोस्त। एक बार की बात है, एक अकेला हाथी एक अजीब से जंगल में घुस आया। यह जंगल उसके लिए नया था और वह दोस्त बनाना चाह रही थी। वह एक बंदर के पास पहुंची।
नमस्कार बंदर, क्या तुम मेरी दोस्त बनना चाहोगी?
तुम मेरी तरह झूलने के लिए बहुत बड़ी हो, इसलिए मैं तुम्हारी दोस्त नहीं बन सकती।
हाथी फिर एक खरगोश के पास गया और वही प्रश्न पूछा।
खरगोश खरगोश, क्या तुम मेरी दोस्त बनोगी?
तुम मेरे बिल में फिट होने के लिए बहुत बड़े हो, इसलिए मैं तुम्हारा दोस्त नहीं बन सकता।
अब हाथी मेंढक के पास गया।
मेढक मेढक, क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे?
तुम मेरे जितना ऊँचा नहीं कूद सकती, इसलिए मैं तुम्हारा दोस्त नहीं बन सकता।
हाथी बहुत दुखी थी क्योंकि वह एक दोस्त नहीं बना पा रही थी। फिर एक दिन उसने सभी जानवरों को जंगल की ओर भागते देखा और उसने एक भालू से पूछा कि सब भाग क्यों रहे हैं।
शेर खुले में है। वे सब अपने आप को बचाने के लिए उससे भाग रहे हैं।
अब हाथी शेर के पास उसे समझाने के लिए गया।
कृपया इन निर्दोष लोगों को चोट ना पहुंचाएं, कृपया इन्हें अकेला छोड़ दें।
शेर ने उपहास किया और हाथी को एक तरफ हो जाने के लिए कहा। तभी हाथी क्रोधित हो गया और उसने अपनी पूरी ताकत से शेर को धक्का मार दिया, जिससे वह घायल हो गया। बाकी सभी जानवर धीरे धीरे बाहर आ गए और शेर की हार पर खुशी मनाने लगे। वह हाथी के पास गए और उससे कहा, तुम हमारे दोस्त बनने के लिए बिल्कुल सही आकार के हो। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि किसी व्यक्ति का आकार उसके मूल्य का निर्धारण नहीं करता। ऐसी और भी नई नई कहानियों के लिए हमारे चैनल Quest Kahaniyan को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें।